Hello guys, this is Nikhil and you guys are watching AS Tarot. आज मैं करने वाला हूँ pisces वालों के लिए रीड, जिनके बारे में pisces वाले सोच रहे हैं। वो pisces वालों के बारे में क्या सोच रहे हैं, क्या है उनके पर्सन की करंट फीलिंग, क्या है उनके पर्सन के माइंड में अभी, और क्या गाइडेंस है यूनिवर्स की तरफ से pisces वालों के लिए, क्या आ रहा है pisces वालों के लिए यूनिवर्स की तरफ से मैसेज या फिर इंडिकेशन या फिर कुछ भी क्या आने वाला है pisces वालों की लाइफ में, ये सब हम आज जानने की कोशिश करेंगे अपनी रीडिंग में। सो ज़्यादा वेट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं हम अपनी आज की रीडिंग को। मैं अपने पर्सन से कहना चाहूँगा कि आप सब पॉजिटिव वाइब्स में होके बैठिए। जो भी मेरे व्यूअर्स हैं, अपने व्यूअर्स से कहना चाहूँगा पॉजिटिव वाइब्स में होके बैठेंगे। जो भी आपका पर्सन है, जो भी आप चाहते हैं, जो भी आप मैनिफेस्ट करते हैं, उस सबको अपने माइंड में रखिए, अपने मैनिफेस्टेशन को, अपने पर्सन को, और जिस भी स्पिरिचुअल पावर को आप मानते हैं उनको याद कीजिए, उनको अपने माइंड में रखिए ताकि रीडिंग जो है मैं क्लियर कर सकूं। जो कार्ड्स के मैसेज हैं, जो यूनिवर्स आपको मैसेज भेज रहे हैं, वो मैं क्लियरली आप तक पहुंचा सकूं। और मैं यहाँ पे एक चीज़ और क्लियर कर दूं कि भाई मेरी जो रीडिंग है वो जेंडर ओरिएंटेड नहीं होती है। सो आप लोग अपने जेंडर के हिसाब से इस चीज़ को रिलेट कीजिए और जो चीज़ आपके साथ रिलेट हो उसको रखिए आप, जो ना रिलेट हो उसको आप आगे दूसरों के लिए छोड़ दीजिए। जो चीज़ आपसे रिलेट होती है उसको आप रख लीजिए अपने लिए। सो देखते हैं क्या कार्ड्स आए हैं निकल के। देखिए कार्ड्स तो सारे ही पॉजिटिव आए हैं निकल के, सारे कार्ड्स मुझे पॉजिटिव मैसेज दे रहे हैं। आपकी लाइफ में खुशियाँ आती हुई मुझे दिख रही है। देखिए अगर आप कैरियर को लेके कुछ सोच रहे हैं तो कैरियर में भी काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ मुझे आपकी लाइफ में आती हुई दिख रही हैं। कैरियर वाइज मैं ये बात बोल रहा हूँ। देखिए एट ऑफ वॉन्ड्स मुझे बता रहा है आपकी जो कैरियर लाइफ है ना वो ग्रो करती हुई मुझे दिख रही है। उसमें काफ़ी सारे नए मुकाम मुझे आते हुए दिख रहे हैं, नए नए अपॉर्चुनिटीज़ मुझे आती हुई दिख रही हैं। बात करेंगे यहाँ पे आपके पर्सन की, तो आपके पर्सन इस टाइम पे आपको मिस तो कर रहे हैं। देखिए काफ़ी ज़्यादा ना आपको लेके इनसिक्योर फील कर रहे हैं। फोर ऑफ पेंटिकल्स के साथ द डेविल आया है। सो दोनों ही कार्ड मुझे ये बताते हैं। देखिए फोर ऑफ पेंटिकल्स क्या कहता है कि आपके जो पर्सन है ना आपको लेके इनसिक्योर हैं, वो आपको खोने से डर रहे हैं इस टाइम पे, और साथ ही साथ आपको मिस भी कर रहे हैं, याद कर रहे हैं आपको। ये उनके माइंड में ये चल रहा है कि कहीं आप लोगों का जो रिलेशनशिप है वो ख़राब ना हो जाए, कि आप कहीं चले ना जाओ। क्योंकि देखिए यहाँ पे डेथ भी आया है, तो डेथ मुझे ये बता रहा है कि देखिए आपके पर्सन का जो पास्ट था वो अच्छा नहीं था। सो उस चीज़ से वो थोड़ा इनसिक्योर फील करते हैं अपने पास्ट को लेके ना, इनसिक्योर वो फील करते हैं। जो उनका पास्ट पर्सन था या थी उसने उनके साथ अच्छा नहीं किया है, दैट्स वाई वो इस टाइम पे आपको लेके काफ़ी ज़्यादा केयरिंग है, प्रोटेक्टिव है, साथ ही साथ इनसिक्योर भी फील करते हैं वो किसी किसी पॉइंट पे आके और मिस कर रहे हैं इस टाइम पे आपको। देखिए आपके साथ जो उन्होंने अच्छे पल बिताए हैं उनको याद कर रहे हैं, आपके साथ इंटीमेट होना चाहते हैं वो नियर फ्यूचर में, आपके साथ ना क्लोज आना चाहते हैं वो और ज़्यादा। यहाँ पे मुझे दिख रहा है, देखिए द डेविल मुझे यही बता रहा है आपके क्लोज आना चाहते हैं, एक कनेक्शन वो क्रिएट करना चाहते हैं, एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन वो क्रिएट करना चाहते हैं आपके साथ। द चैरियट आया है जिसके साथ द हाई प्रीस्ट आया है, प्रिस्टिस आया है सॉरी। सो मुझे ये दोनों कार्ड ना आपकी लाइफ में एक पॉजिटिव चेंज बता रहे हैं। पॉजिटिव चेंज मैं बोलूँ तो पॉजिटिव चेंज ऐसे कि आपकी लाइफ में ना कोई इवेंट मुझे आता हुआ दिख रहा है, शादी ब्याह वाला इवेंट मुझे दिख रहा है। हो सकता है आप लोगों की शादी ब्याह हो जाए अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हैं कि आप लोगों को आगे बढ़ना है, पॉजिटिव अपने रिलेशनशिप को एक पॉजिटिव पॉइंट देना है, पॉजिटिव मोड़ देना है, आगे आप लोगों को शादी के बंधन में बनना है, तो वो चीज़ मुझे अप्लाई होती हुई दिख रही है। अगर देखिए आप उस डायरेक्शन में कदम उठाते हैं तो बिल्कुल आपको सक्सेस मुझे मिलती हुई दिख रही है। अगर आप लोग अपने रिलेशनशिप को आगे ग्रो करना चाहते हैं और उस डायरेक्शन में आप लोग आगे बढ़ते हैं तो इस चीज़ में ना मुझे एक पॉजिटिव साइन मिल रहा है कि हाँ भाई अगर आप लोग शादी करना चाहते हैं तो वो चीज़ हो जाएगी और आपका रिलेशनशिप आगे स्ट्रॉन्ग ही रहेगा। तो इस चीज़ से आप निश्चिंत रहिए, स्ट्रॉन्ग तो रहेगा आप दोनों का जो कनेक्शन है। देखिए जैसे कि मैंने पहले भी कहा, अगर आप लोग शादी का सोच रहे हैं ना तो वो चीज़ हो सकती है, होन, होनी भी चाहिए। अगर आप सोच रहे हैं तो होनी तो चाहिए। देखिए खैर आगे बढ़ते हैं, अब मैं आपको नेक्स्ट कार्ड बताता हूँ। देखिए आपके घर में आ, मुझे ना एक फंक्शन होता हुआ दिख रहा है, एक फंक्शन आता हुआ आपकी लाइफ में दिख रहा है। हो सकता है आपके किसी सिबलिंग का शादी हो, अगर आपका कोई सिबलिंग है शादी के लायक तो उनकी बात मुझे बनती हुई दिख रही है, शादी होती हुई मुझे दिख रही है उनकी। सो नेक्स्ट देखते हैं। देखिए आपकी लाइफ से ना किसी पर्सन की एग्ज़िट होती हुई मुझे दिख रही है। कोई पर्सन है या कोई फ्रेंड है जो आपकी लाइफ से, मतलब आप दोनों का जो कनेक्शन है वो ख़राब होता हुआ मुझे दिख रहा है और ये उनकी तरफ से है। आपके जो फ्रेंड वगैरह हैं, कोई ऐसा पर्सन होगा जिससे आपका कनेक्शन टूट जाएगा, जिससे आप आपके साथ दूरियाँ क्रिएट हो जाएगी, दरार आ जाएगी। मुझे ऐसा दिख रहा है कोई पर्सन है जो आपका आने वाले जो ये टाइम है, जो ये आने वाला एक साल है, इसके अंदर आपका अ, किसी से सेपरेशन होता हुआ मुझे दिख रहा है। पर्सन के साथ नहीं है ये, फ्रेंड के साथ मुझे दिख रहा है। सो, बात करते हैं नेक्स्ट कार्ड की। देखिए द लवर्स आया है। द लवर्स मुझे ये बता रहा है, एक आपकी जो पर्सन है उनके साथ ना जैसा आपका, जैसा आपकी फीलिंग्स है सेम वही फीलिंग्स आपके पर्सन की है। जो बॉन्ड आप बनाते हैं उनके साथ वही बॉन्ड आप वो भी फील करते हैं आपके साथ। सो दोनों की ही यहाँ पे एनर्जीज सेम मुझे दिख रही हैं, एक दूसरे के लिए फीलिंग सेम दिख रही हैं। और आपके जो पर्सन है ना वो अपने पास्ट को अभी भुला नहीं पाए हैं। अपने पास्ट में देखिए फोर ऑफ स्वॉर्ड्स मुझे ये बता रहा है, आपके जो पर्सन है ना कहीं कहीं पे वो अपने पास्ट को याद करते हैं, उसे याद करके वो नेगेटिव हो जाते हैं, नेगेटिव एनर्जी में चले जाते हैं और मतलब थोड़ा इनसिक्योर फील करते हैं, लो फील करते हैं, क्योंकि वो अपने पास्ट को पूरी तरह से भुला नहीं पाए हैं। कभी-कभी किसी-किसी पॉइंट पे अपने पास्ट को याद करते हैं। फोर ऑफ स्वॉर्ड्स तो मुझे यही बता रहा है। सो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट कार्ड आया है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स। सॉरी <laughs> मुझे ऐसा लग रहा है मैंने इसको, सॉरी एनीवेज आगे बढ़ते हैं। सिक्स ऑफ वॉन्ड्स मुझे ये बता रहा है कि देखिए आपकी लाइफ में ना कुछ नए इवेंट्स आते हुए मुझे दिख रहे हैं। नए इवेंट्स कैसे बोलूँ मैं, नए इवेंट्स आपके पर्सन की तरफ से। आपका पर्सन हो सकता है कुछ आपको, अम, आपका पर्सन कुछ आपको ऑफ़र दे। ऑफ़र कैसा भाई? ऑफ़र ऐसा कि आपको हो सकता है कहीं जाने के लिए प्रपोज़ करे, हो सकता है आपकी शादी के लिए प्रपोज़ करे, या हो सकता है आपके लाइफ में मतलब, अम, एक ना हॉलीडे वाला प्रपोज़ल आपको देते हुए मुझे दिख रहे हैं। कहीं आउट ऑफ टाइम टाउन या फिर आउट ऑफ कंट्री वो आपको ले जाना चाहते हैं और इस इसके रिगार्ड वो आपको एक ऑफ़र देते हुए मुझे दिख रहे हैं। देखिए आपको लेके ना प्रे चल रही है, आपको लेके प्रे करते हैं वो यूनिवर्स से, आपकी गुड हेल्थ के लिए, गुड वेल्थ के लिए, आपके बेटरमेंट के लिए जो आपके पर्सन हैं वो प्रे करते हैं। आपको मैं आपको स्टॉक करते हैं। देखिए स्टॉक तो करते हैं, स्टॉक पॉजिटिव सेंस में करते हैं ये। आपकी जो पिक्स हैं, प्रोफाइल हैं, उनको देखते हैं, उनको बार-बार खोल के देखते हैं क्योंकि आपको मिस करते हैं। जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही कह दिया था आपको मिस करते हैं, सो आपकी प्रोफाइल्स वो खोल के बार-बार चेक करते हैं और आपको लेकिन ना यूनिवर्स से वो काफ़ी ज़्यादा प्रे करते हैं।
और ना ये पर्सन ऐसे हैं कि अम, ये कुछ भी ना आप तक नेगेटिव बातें पहुँचने नहीं देते अपनी, मतलब आपको ना दुख नहीं पहुँचाना चाहते हैं किसी भी तरह का। जो भी इनकी लाइफ में पॉजिटिव है वो तो आपसे शेयर करेंगे, बट नेगेटिव ये मुश्किल ही शेयर करते हैं आपसे। नेगेटिव जो पॉइंट्स होते हैं जिससे आपको दुख ना हो, दुख पहुँच सकता है, ये वो चीज़ें आप तक नहीं पहुँचने देते हैं, अपने मन में ही रखते हैं ये। और यहाँ पे दिख रहा हूँ मैं, देखिए सिक्स ऑफ कप्स आया है जो मुझे बता रहा है आपकी पर्सन बहुत जल्द आपको कुछ उपहार देते हुए मुझे दिख रहे हैं, गिफ्ट आपको देते हुए दिख रहे हैं। आपके पर्सन से हो सकता है आपको कुछ गिफ्ट्स मिले बहुत जल्दी, क्योंकि ऐसा वो सोच रहे हैं इस टाइम पे आपको कुछ देने के लिए। तो हो सकता है मोस्ट प्रोबेबली वो आपको कुछ गिफ्ट देते हुए मुझे दिख रहे हैं नियर फ्यूचर में। देखिए जो एनर्जीज़ हैं ये आपके पास्ट पर्सन की निकल के आई हैं। आपका जो पास्ट पर्सन है, आप जेंडर के हिसाब से रिलेट कीजिए इसको। सो, आपके जो पास्ट पर्सन हैं वो यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ आपको काफ़ी ज़्यादा स्टॉक करते हैं। आप उनसे ना ब्रेकअप के बाद, उनसे डिटैच होने के बाद एक अच्छी पोजीशन मुझे लेते हुए दिख रहे हैं, एक अच्छी पोजीशन पे आप लोग पहुँच रहे हैं और इस चीज़ से वो खुश नहीं है, खफ़ा है, इस चीज़ से परेशान है कि भाई मेरे से दूर होते ही इसका बेटरमेंट कैसे हो रहा है, ये आगे कैसे बढ़ रहे हैं। तो इस चीज़ को लेके वो दुखी हैं और अपना बोरिया बिस्तर बांध के वो जाते हुए दिख रहे हैं आपकी लाइफ में। हो सकता है उन्होंने वापस आने की कोशिश की हो, आपको कॉल करने की, मैसेज करने की, आपसे दोबारा बात करने की या चीज़ें ठीक करने की, बट आप अब एक अच्छी पोजीशन पे हो और आपके मन में उनके लिए कुछ भी अब फीलिंग्स नहीं है। सो मुझे ये चीज़ अप्लाई होती हुई भी नहीं दिख रही। अब ये चीज़ उनके भी समझ आ रही है और वो अपना बोरिया बिस्तर बांध के आपकी लाइफ से दूर जाते हुए मुझे दिख रहे हैं, क्योंकि उन्हें अब पता लग रहा है कि भाई तुम्हारा अब कोई चांस नहीं है। सो वो मुझे जाते हुए यहाँ से दिख रहे हैं आपकी लाइफ से। देखिए आप किसी चीज़ को लेके कंफ्यूज्ड हैं तो मैं यहाँ पे बता दूँ आपको, अ, मुझे ऐसा दिख रहा है मतलब आप ना किसी चीज़ को लेके कंफ्यूज्ड तो हैं, हो सकता है ये उनके लिए मैं बोल रहा हूँ जिनकी लाइफ में ऑप्शंस हैं। ऑप्शंस कैसे हैं भी पर्सन को लेके, जिनके पास जो अभी रिलेशनशिप में नहीं आए हैं, किसी को कमिटमेंट नहीं दी है, ये उनके लिए है। हो सकता है उनके पास पर्सन्स को लेके ऑप्शंस हों, वो आगे बढ़ना चाहते हों, बट कंफ्यूज हों किसको हाँ करें, किसको ना करें, किसको सेलेक्ट करें, किसको रिजेक्ट करें। सो मैं यहाँ पे बता दूँ, आप लोगों को ना प्लस पॉइंट देखने हैं, किसके ज़्यादा प्लस पॉइंट हैं, कौन आपकी ज़्यादा केयर करता है, कौन आपको कैसे ट्रीट करता है, वो चीज़ देख के आपको खुद के साथ जस्टिस करना है। यहाँ पे आपको खुद के साथ ही जस्टिस करना है और देखना है कि भाई कौन आपके लिए ज़्यादा बेटर ऑप्शन है, उस तरह से सोचना है। और जिसके ज़्यादा प्लस पॉइंट्स हों उनको हाँ कीजिए। मुझे यहाँ पे आप खुद के साथ जस्टिस करते हुए मुझे दिख रहे हैं। सो ये अब आपके ऊपर ही है। एक चीज़ और मैं यहाँ पे बता दूँ, अगर आपका कोई क्वेश्चन है, आप मुझसे कुछ गाइडेंस चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, मैं बिल्कुल रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा आप लोगों को। आई होप आपको दिख रहे होंगे सारे कार्ड्स। सो, यहाँ पे देखिए ये कौन है, ये ये कौन है यहाँ पे, ये आपके पर्सन हैं, जो करंट पर्सन है, वो इस टाइम पे अपने फ्यूचर को लेके काफ़ी ज़्यादा प्लानिंग कर रहे हैं, अपने फ्यूचर को देख रहे हैं, अपनी लाइफ को देख रहे हैं, अपनी लाइफ को आगे देख रहे हैं कि लाइफ में क्या होने वाला है। वो ये सब पहले से ही प्री प्री प्लान चलते हैं। आपके जो पर्सन हैं प्लान करके चलते हैं, सोच रहे हैं आपकी लाइफ में उनकी और आपकी लाइफ में क्या होने वाला है, क्या हो सकता है, ये सब वो पहले ही सोच के चलते हैं। आपके जो पर्सन हैं अपनी प्लानिंग्स वो पहले से ही बना लेते हैं अपने फ्यूचर को लेके। सो ये सब वो अभी इस टाइम पे सोच रहे हैं अपने फ्यूचर को लेके, वो थोड़ा टेंस्ड मुझे दिख रहे हैं। ये सब उनके माइंड में चल रहा है यहाँ पर कि। सो, अब मैं यहाँ पे देखता हूँ यूनिवर्स क्या गाइडेंस कर रहे हैं आपके लिए, क्या है यूनिवर्स की तरफ से गाइडेंस, क्या गाइडेंस आपको यूनिवर्स भेज रहे हैं। उससे पहले मैं आपको एक बात बोलना चाहूँगा, आप जो भी यहाँ पे पॉजिटिव गाइडेंस आए, पॉजिटिव निकले, उसको क्लेम करने के लिए आप लोग लाइक का बटन ज़रूर दबाइए और कमेंट सेक्शन में डबल वन डबल वन ज़रूर लिखिए। इस एनर्जी को जो भी मैंने पॉजिटिव बोला है उस सबको क्लेम करने के लिए। सो, देखते हैं क्या आता है। सो, यहाँ पे देख सकते हैं यू आर रेडी आया है, साथ के साथ communicate clearly, not the right time और लिसन टू योर इंट्यूशंस। देखिए यहाँ पे अगर आप किसी चीज़ को लेके कंफ्यूज्ड हैं तो आपको ना यहाँ पे अपनी इंट्यूशंस का काम, इंट्यूशंस को सुनना है, इंट्यूशन से काम लेना है अपनी। जो आपकी इंट्यूशंस कहती है, इंट्यूशन क्या, अंतरात्मा, आपकी जो अंतरात्मा कहती है। देखिए हम अगर किसी चीज़ को लेके कंफ्यूज्ड भी होते हैं ना, किसी चीज़ को लेके परेशान फील करते हैं, फिर भी हमारे मन में ना कुछ ना ए, किसी एक बात को लेके ज़्यादा परसेंट चांसेस होते हैं और किसी चीज़ को लेके कम। सो मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा अगर आप किसी चीज़ को लेके कंफ्यूज्ड हैं, कुछ सोच रहे हैं, सो यहाँ पे ना मैं बता दूँ कि आपकी जो इंट्यूशंस हैं, जो अंतरात्मा आपकी कहती है, जिसको लेके आप ज़्यादा सिक्योर मतलब ज़्यादा चांसेस आपको दिख रहे हैं, उस चीज़ के लिए आपको आगे बढ़ना है। यहाँ पे मैं बता दूँ अगर आप लोग किसी पर्सन के साथ अपना रिलेशनशिप ग्रो करना चाहते हैं, आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो यहाँ पे मैं बता दूँ आपको ना उनके साथ कम्युनिकेट करना है, कम्युनिकेशन आपकी क्लियर करनी है आपको। जो भी आपके पर्सन है, अगर आपके बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग्स चल रही हैं तो भी आपको कम्युनिकेट करना है क्लियरली। और अगर आपके पर्सन से आपकी नो कॉन्टैक्ट वाली सिचुएशंस क्रिएट हो गई हैं, लड़ाई झगड़ा है, तो आपको कोशिश करनी है उनसे बात करने की, कम्युनिकेट करने की, क्लियर कम्युनिकेट कीजिए। क्योंकि देखिए यू आर रेडी, आप तैयार हैं बिल्कुल, आप इस टाइम पे आपको पता नहीं है बट यूनिवर्स आपको पॉजिटिव वाइब्स दे रहे हैं, आप बिल्कुल रेडी हैं, कम्युनिकेट कीजिए। और देखिए राइट टाइम कोई भी नहीं होता है, राइट टाइम हमको खुद बनाना पड़ता है। जो अ, हर टाइम राइट टाइम है यहाँ पे, जो भी टाइम आप सेलेक्ट कर लोगे वही राइट टाइम हो जाएगा, क्योंकि आप खुद रेडी हैं, यू आर रेडी. सो यहाँ पे आपको कम्युनिकेट करना है क्लियरली अगर आप किसी चीज़ को लेके परेशान हैं, बट आपको यहाँ पे अपनी अंतरात्मा को भी सुनना है, आपकी अंतरात्मा क्या कहती है, उस हिसाब से आपको अपनी प्लानिंग्स करनी है। सो लेट्स गो फॉरगिवनेस. अगर यहाँ पे देखिए मैं देख पा रहा हूँ, आप अगर किसी चीज़ को अ, किसी से पर्सन से या किसी से भी अपने एक्स से या किसी नियर डियर वन से आप गुस्सा हैं, परेश उनसे गुस्सा हैं या किसी चीज़ से, किसी एक्ट से आप हर्ट है किसी के, सो यहाँ पे आपको लेट गो, जाने देना है, बस उनको जाने देना है, आगे बढ़ना है, एक नई डायरेक्शन आपको चुननी है। और फॉरगिवनेस आया, देखिए आपको फॉरगिव कर देना है, जो भी आपके साथ कुछ हुआ है आप यूनिवर्स के ऊपर छोड़ दीजिए, आप अपने कर्म पे ध्यान दीजिए, आप आगे बढ़िए और एक नई डायरेक्शन आप चुनिए अपने लिए, क्योंकि वही आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा। आप बस क्षमा कर दीजिए, माफ़ कर दीजिए जो भी पर्सन आपको हर्ट कर रहे हैं, जिसके किसी भी आप एक्ट से परेशान हैं, दुखी हुए हैं, उसको माफ़ कीजिए और आगे बढ़िए। If you believe a year from now. देखिए किसी चीज़ को देखिए मैं अगेन यही कहूँ कहना चाहूँगा, आप किसी चीज़ को लेके परेशान हैं, बिज़नेस वगैरह, अपने एग्ज़ाम वगैरह और अपनी जॉब वगैरह या फिर अपने रिलेशनशिप को आप एक नया मुकाम देना चाहते हैं, तो देखिए उस चीज़ में अभी एक साल मुझे दिख रहा है, ये जो आने वाला एक साल है ये पॉजिटिव चेंजेस तो आपके लिए ला रहा है। Just believe in yourself. आपको खुद में भरोसा रखना है, खुद पे भरोसा रखना है, अपने आप पे भरोसा रखना है, अपने जो प्लानिंग्स हैं उन पे भरोसा करना है।
अगर आप ऐसा करते हैं, खुद पे भरोसा करते हैं और चीज़ों को सही ढंग से आप अप्लाई करते हैं, मैनेज करके चलते हैं, सो ये जो एक साल है ये बहुत ज़्यादा पॉजिटिव भी हो सकता है। बट यहाँ पे आपको टाइम का पॉजिटिव पॉजिटिवली इस्तेमाल करना है। ये सब आपके ऊपर डिपेंड करता है। पॉजिटिव इस्तेमाल कीजिए टाइम का, अपने ऊपर विश्वास रखिए, फिर जो आप सोच रहे हैं वो मुझे यहाँ पे होता हुआ भी दिख रहा है एक साल के अंदर अंदर, ज़्यादा भी नहीं मैं बोलूँगा, बस एक साल के अंदर। इस एक साल में आपको क्या करना है, ये जो एक साल है आपको इसमें इंफॉर्मेशन गेन करनी है, इंफॉर्मेशन गैदर करनी है। जो भी आप सोच रहे हैं अपने रिलेशनशिप के बारे में सोच रहे हैं, तो उनके अपने पर्सन के बारे में आपको इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी है, गेन करनी है। या फिर अगर आप किसी बिज़नेस को क्रिएट करना चाहते हैं तो उस बिज़नेस के रिगार्ड आपको इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी है। या कोई अगर आप पोजीशन चाहते हैं अपनी जॉब में, आप चेंज चाहते हैं, तो उस जॉब के रिगार्ड आपको काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करने की यहाँ पे मुझे ज़रूरत दिख रही है। सो ये जो है ये एक साल आपके फेवर में मुझे होता हुआ दिख रहा है। बट यहाँ पे आपको ये जो मैंने बातें बोली हैं, जो पॉइंट्स मैंने बोले हैं, इन पॉइंट्स का आपको ध्यान रखना है। सो गाइज़ ये थी आज आप लोगों के लिए रीड। आई होप आपको रीडिंग अच्छी लगी होगी, आपके साथ रेजोनेट करेगी। अगर रेजोनेट ना करे तो बिल्कुल दिल छोटा मत कीजिएगा। मैं बहुत जल्द दूसरी रीडिंग के साथ आऊँगा, वो आपके साथ ज़रूर रेजोनेट करेगी। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। Bye bye, take care.